अपनी ही बेटी से एक शख्स के द्वारा निकाह कर लिए जाने का मामला सामने आया है। घटना पश्चिम बंगाल में जलपाईगुड़ी जिले के कासियाझोरा गांव की बताई जा रही है। इस घटना में बताया जाता है कि एक पिता आफिजुद्दीन अली द्वारा अपने खुद की सगी बेटी के साथ निकाह करने का मामला सामने आया है, जिसके बाद हड़कंप मच गया है। अफजुद्दीन अली ने अपनी पत्नी सकीना की मौजूदगी में अपनी ही बेटी से निकाह कर लिया और न कोई न केवल निकाह किया, उसने उसको गर्भवती भी कर दिया। पिता का कहना है कि उसे ऐसा करने के लिए अल्लाह का फरमान मिला है। मामले की लीपापोती में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भी बीच में कूद चुका है। मामले को लेकर क्षेत्र में सनसनी का माहौल व्याप्त हो चला है। बताते चले, इस बात का खुलासा उस समय हुआ जब ग्रामीणों ने लड़की को पाँच महीने की गर्भवती पाया। स्थानीय लोग जब पूछताछ करने लगे कि आखिर यह गर्भ किसका है, तब यह मामला खुलकर सामने आया। पुलिस के अनुसार उस समय तक ग्रामीणों को लड़की के निकाह के संबंध में जानकारी नहीं थी। स्थानीय लोगों ने बाद में पुलिस को इस मामले की जानकारी दी, जिसको लेकर हड़कंप मच गया। खुलासा जब सामने आया तो सारे लोग चर्चा करने लगे। घटना से नाराज पड़ोसी लड़की के पिता अफीजुद्दीन अली सैंतीस के पास गए। अली ने कहा कि उसने अपनी सगी बेटी से छह महीने पहले दरगाह पर निकाह किया। अली के अनुसार उसके इस कर्म के लिए उन्होंने अल्लाह का फरमान लिया है। उसने बताया कि इस काम के लिए अल्लाह ने फरमान जारी किया, जिसको लेकर उसने अपनी बेटी से निकाह कर लिया। अली के अनुसार उसके इस काम के लिए अल्लाह की ओर से फरमान मिला हुआ है। बताते चलें कि अली दिहाड़ी मजदूरी का काम करता है और उसके पांच बच्चे भी हैं। साथ साथ अभी बीवी सकीना भी गर्भवती है। पुलिस ने नाराज ग्रामीणों के हाथों से अली को बचाया। गांव वाले इस घृणित कार्य के लिए उसे सजा देने वाले थे। पुलिस के अनुसार लड़की की वास्तविक उम्र का अभी कोई खुलासा नहीं कर रहा है। यह चर्चा है कि लड़की अभी नाबालिग है। अली उसकी पत्नी और बेटी को कल हिरासत में ले लिया। उन्हें सब डिविजनल अधिकारी के अदालत में पेश भी किया गया है। एसडीओ अतनु राय ने कहा कि चूंकि आपराधिक मामले अदालत के न्याय क्षेत्र में आते हैं, यह इसको निपटाने के लिए योग्य अधिकारी नहीं हैं। उन्होंने पुलिस को तीनों को हिरासत में लेकर पूछताछ करने की बात बताई तथा इस मामले में उन्होंने कोर्ट में पेश किए जाने की बात भी कही। अब देखिए आगे क्या होता है, यह देखना दिलचस्प होगा। तरह तरह की चर्चाएं लगातार हो रही हैं।